Hello friends and dear students, आप सभी को पता है कि अभी वर्ष 2017 में UPSC civil services mains examination conduct कर रही है और ये परीक्षा अभी भी जारी है। ठीक, अभी जो एग्जामिनेशन चल रहे हैं उसमें जो जनरल स्टडीज़ का पेपर हुआ है, तो आप जो नए सिलेबस पर तीन चार वर्षों में जो एग्ज़ाम हुए हैं उससे यदि तुलना की जाए तो इस बार का जो प्रश्न पत्र है वो तुलनात्मक रूप से थोड़ा सा आसान है। वैसे प्रश्न कोई आसान नहीं होता है, सबसे पहली बात ये समझने की होती है, आपको आता है तो वो आसान है और नहीं आ रहा है तो फिर वो भारी है। लेकिन जो प्रश्न पूछा गया है जनरल स्टडीज के फर्स्ट पेपर में, मैं उस एक प्रश्न पर आपसे चर्चा करना चाहूँगा जो जनरल स्टडीज फर्स्ट पेपर में क्वेश्चन नंबर पाँच है और ये प्रश्न है जो नासा का जूनो मिशन पृथ्वी की उत्पत्ति एवं उसके विकास को समझने में किस प्रकार सहायता करता है, ये प्रश्न है। मित्रों, सबसे पहले एक बात आप जान लीजिए कि जो प्रश्न का आदर्श फॉर्मेटिंग होता है, हम इसे तभी कर सकते हैं जब हम प्रश्न जो पूछे गए हैं उस पर हम एक दो मिनट के लिए थिंकिंग करें और उस प्रश्न को टुकड़ों में बांट लें। जब हम प्रश्न को टुकड़ों में बांट लेते हैं तब आंसर फॉर्मेटिंग करना, पॉइंट बनाना और क्या हमें लिखना है, ये थोड़ा सा आसान काम हो जाता है। तो जब आप प्रश्न को टुकड़ों में बांटते हैं तो सबसे पहले किसी भी प्रश्न में आप शब्द सीमा का ख्याल रखते हुए परिचय लिखने का जरूर, इंट्रोडक्शन लिखने का प्रचार प्रयास जरूर करेंगे। देखिए, वैसे डेढ़ सौ शब्द में ये प्रश्न लिखना है जो यूपीएससी का भी विगत पैटर्न है, और डेढ़ सौ शब्दों में लिखे जाने वाले जो प्रश्न होते हैं इस पर काफी लंबी इंट्रोडक्शन या भूमिका लिखने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि यदि आप लंबे इंट्रोडक्शन और भूमिका लिखेंगे तो जो प्रश्न का महत्वपूर्ण बॉडी पार्ट होता है उसको लिखने के लिए समय कम पड़ जाएगा, एक बात। और दूसरी बात ये होती है कि यदि आपने इस प्रश्न पर डेढ़ सौ शब्द के बदले में दो सौ शब्द खर्च कर दिए हैं तो आप मान लीजिए कि आप एक प्रश्न जो और लिखना था वो कम लिखेंगे, क्योंकि आपने इसमें एक्स्ट्रा टाइम कंज्यूम कर लिया है। तो डेढ़ सौ शब्द सीमा कहने का यह कदापि अर्थ नहीं होता है कि आप डेढ़ सौ ही शब्द लिखें, वो लक्ष्मण रेखा है।
दो चार पांच शब्द यदि अधिक हो जाते हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं है, और यदि पांच शब्द आप कम लिखें दस शब्द तो वो ज़्यादा बेहतर होगा, क्योंकि इस तरह से यदि हर एक प्रश्न में आप थोड़ा सा शब्द सीमा बचाएंगे तो नंबर ऑफ प्रश्न अधिक आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। इसलिए कोशिश यही करनी है कि शब्द सीमा का ख्याल रखते हुए हम एक कंक्रीट ठोस आंसर जो कॉपी चेक करने वाले आपके एग्जामिनर होंगे उनके सामने प्रस्तुत करें, ताकि वो अधिक प्रसन्न हो चुके हैं। क्योंकि जब लंबा प्रश्न हो जाता है ना तो पढ़ने वालों को भी थोड़ा सा बोरिंग लगने रहती है, इसलिए इन चीज़ों का भी ख्याल रखना चाहिए। दूसरा प्रश्न का जो भाग होता है उसे हम उसका कहते हैं बॉडी पार्ट। तो बॉडी पार्ट जो प्रश्न का होता है ना, उसमें हम जो प्रश्न के महत्वपूर्ण भाग होते हैं उनका हम एनालिसिस करते हैं। वो प्रश्न के डिमांड के अनुसार होता है कि प्रश्न में आखिर पूछा क्या गया है, कारण के बारे में पूछा गया है, विश्लेषण करने के लिए पूछा गया, तर्क पूछा गया, जो भी इस तरह का की शब्द होता है उसके सहारे यहाँ बॉडी पार्ट के आंसर का विश्लेषण होगा। और तीसरा, जब हम लोग निष्कर्ष लिखते हैं किसी भी प्रश्न का, तो देखिए जो शब्द सीमा है उस हिसाब से वर्तमान समय में यदि आप निष्कर्ष ना भी लिखें तो कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि निष्कर्ष में हम लोग क्या लिखते हैं, जो ऊपर चीजें हमने लिखी है उसी के समर्थन में हम एक बार फिर से अपने तर्क को प्रस्तुत करते हैं, जो मुझे नहीं लगता है कि बहुत उचित है। हाँ, लेकिन यदि आप ऐसा कर पाते हैं समय बचाते हुए तो लिखते हैं तो वो भी एक अच्छी बात मानी जाएगी। निष्कर्ष में दो चीजों का हमेशा ख्याल रखना चाहिए कि एक जो आपने ऊपर बातें लिखी है उसी बात के या उसी प्रश्न के आंसर के आलोक में आपके विचार आने चाहिए। और दूसरी बात कि आंसर को हमेशा जो है कोशिश करें कि आप भविष्योन्मुखी बनाएं, फ्यूचरिस्टिक आंसर बनाएं, ताकि आंसर जांच करने वालों को भी पता चले कि इसके पास प्रेजेंस ऑफ माइंड है, चीज़ों को समझने की क्षमता है, और जब प्रशासन के क्षेत्र में जाएगा तो ये समाज, देश, राष्ट्र के लिए काम करेगा, उसके बारे में सोचेगा। इसलिए आंसर को भविष्योन्मुखी बनाने की ज़रूरत होती है। और तीसरा जो होता है इसमें कि आप जब भी आंसर का एंड करें तो हमेशा आपकी जो विचारधाराएं होनी चाहिए वो सकारात्मक रूप से एंड होनी चाहिए। मित्रों, प्रशासन में सबसे जरूरी होता है कि आपका एटीट्यूड किस प्रकार का है, पॉजिटिव एटीट्यूड वाले हैं या निगेटिव एटीट्यूड वाले। जो कॉपी चेक करने वाले होते हैं ना, वो स्टूडेंट के लिखावट से यह समझ जाता है कि ये प्रशासन में जाएगा तो पॉजिटिव एटीट्यूड लेके जाएगा या फिर इसके अंदर निगेटिव एटीट्यूड है। तो हमेशा आप निष्कर्ष में इन तीन चीजों का ख्याल रखें, उस बात के समर्थन में तर्क प्रस्तुत करें जिसका आपने परिचय और बॉडी में जिक्र किया है, भविष्योन्मुखी अपना आंसर बताएं और फिर सकारात्मक संदेशों के साथ अपना आंसर एंड करें। अब इसी आलोक में जब इस बार जो यूपीएससी ने वर्ष 2005 2017 में क्वेश्चन पूछा है पांचवा कि नासा के जूनो मिशन पृथ्वी की उत्पत्ति और विकास पर किस प्रकार प्रकाश डालेगा, तो अब यहाँ पर परिचय में सबसे पहले हम लिखेंगे जूनो मिशन का थोड़ा सा इंट्रोडक्शन लिखेंगे। और जूनो मिशन के इंट्रोडक्शन के साथ हमें यहाँ थोड़ा सा उसमें दो लाइन ये भी लिखना है कि अभी भी ब्रह्मांड की कई ऐसी सारी चीजें हैं जिनको वैज्ञानिक पूर्ण रूप से सुलझा पाने में सफल नहीं हो पाए हैं, और उनमें से पृथ्वी और पृथ्वी जैसे अन्य जो पार्थिव ग्रह हैं, इन ग्रहों की जो उत्पत्ति प्रक्रिया है आज भी वैज्ञानिक इस पे सिद्ध करने में, इस पे खोज में लगे हुए हैं। और आपको पता होगा कि इन्हीं सब चीजों के प्रयास की दिशा में यूरोप के सर्न प्रयोगशाला में फ्रांस और जेनेवा की सीमा पर एक भूमिगत मशीन में महाप्रयोग किया जा रहा है, जिसको हम लोग कहते हैं लार्ज हैड्रन कोलाइडर। और इसके द्वारा वैज्ञानिक ये क्रिया प्रयास कर रहे हैं कि जिस तरह की प्रक्रिया बिग बैंग के समय हुई होगी उसी तरह की प्रक्रिया करने में जुटे हुए हैं। और यदि ये प्रयास सफल हो जाता है तो ब्रह्मांड के उन तमाम अनसुलझे पहलू को वैज्ञानिक सुलझाने में सफल हो जाएंगे जो आज तक सुलझ नहीं पाई है। और उन्हीं में से एक है पृथ्वी और अन्य पार्थिव ग्रहों की उत्पत्ति। ठीक, अब जूनो मिशन क्या है और कैसे इस पर नासा ने इसको काम किया है तो वो आप जान लीजिए। मित्रों, जो जूनो मिशन है ये नासा के द्वारा 2011 में प्रक्षेपित किया गया था और जुलाई 2016 में यह बृहस्पति के पास पहुंचा है। जूनो जो है ना, एक यूनानी देवी का नाम है, गॉडेस है वहां की, उन्हीं के नाम पर जो है इस मिशन का नाम जो है वो रखा गया है। और जूनो ऐसा पहला सोलर मिशन है, सौर मिशन है एक तरीके से आप समझिए, अंतरिक्षीय मिशन है जिसमें ऊर्जा सौर पैनल के द्वारा जुटाई जा रही है। और ये भी आगे चलकर विज्ञान में एक खोज और एक सिद्ध का विषय होगा जिसका लाभ आगे उठाया जा सकता है।
अब जब आप इन दोनों चीजों की चर्चा कर देंगे तब इस बॉडी पार्ट में आएंगे। तो बॉडी पार्ट में सबसे पहले हमें जूनो मिशन का उद्देश्य क्या है, क्या इसका रिसर्च करने जा रहा है ये, उसको जान लेंगे, लिख देंगे, तो फिर हमें पता चल जाएगा कि ये पृथ्वी और अन्य ग्रहों की उत्पत्ति के बारे में कैसे प्रकाश डालेगा। तो मित्रों, पहला जो जूनो मिशन का उद्देश्य है नासा का, वो ये है कि जो बृहस्पति ग्रह है इसका टेम्परेचर कितना है वो जानकारी जुटाना। दूसरा, बृहस्पति का जो चुंबकीय क्षेत्र है उसके बारे में जानकारी जुटाना, और टेम्परेचर और ताप चुंबकीय क्षेत्र के आधार पर जो बृहस्पति के पास मौसम है उस मौसम के बारे में, अर्थात बृहस्पति के तापमान, उसके चुंबकीय क्षेत्र और उसके मौसम के बारे में जानकारी जुटाकर वो नासा को उपलब्ध कराएगा, और नासा फिर उस जानकारी के आधार पर जो है वो पृथ्वी और अन्य ग्रहों के बारे में इसी तरह की प्रक्रियाओं को समझने में उसको मदद देगी। मित्रों, आप ये जान लीजिए कि अभी जो हमारे सौर मंडल में दो ग्रह, ग्रह हैं, हम उन्हें दो श्रेणियों में रखते हैं। एक को हम पार्थिव ग्रह कहते हैं और दूसरे को जोवियन ग्रह कहते हैं। पार्थिव ग्रह के अंतर्गत बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल आता है, जबकि जोवियन ग्रह के अंतर्गत बृहस्पति, शनि, यूरेनस और नेपच्यून आता है। तो जोवियन ग्रह जो बने हैं वो बेसिकली गैस और धूलकण के बादल से बने हुए हैं, जबकि जो पार्थिव ग्रह हैं वो बेसिकली ठोस पदार्थों, धात्विक और अधात्विक, खनिज और रासायनिक पदार्थों से बना है। तो नासा का अब जूनो मिशन के तहत यहाँ पर दूसरा उद्देश्य ये है कि नासा ये जानने का प्रयास कर रही है कि जो बृहस्पति ग्रह है इसके बाहरी कक्षा में जो हजारों किलोमीटर स्क्वायर में धूलकण और बादल का आवरण है, क्या उस धूलकण और बादल वाले आवरण के अंदर बृहस्पति में कहीं ठोस पदार्थ की उपस्थिति है या नहीं, जैसा कि अन्य पार्थिव ग्रहों में है। और यदि ऐसा बृहस्पति में मिलता है धूलकण और गैस के बादल के नीचे, तो फिर ये पृथ्वी और पृथ्वी जैसे जो अन्य पार्थिव ग्रह हैं उनकी संरचना और उनकी उत्पत्ति प्रक्रिया को समझने में हमें सहायता प्रदान करेगी। फिर इसका तीसरा उद्देश्य है नासा का कि जो बृहस्पति ग्रह है, इस बृहस्पति ग्रह के ऊपर हाइड्रोजन और ऑक्सीजन गैस की उपस्थिति का पता लगाना। और मित्रों, यदि ऐसा हो जाता है कि वहां हाइड्रोजन और ऑक्सीजन गैस की उपस्थिति के बारे में पता लगता है, तो फिर उसके आधार पर वहां जल उपस्थित है या नहीं है, इसके बारे में भी जानकारी जुटाई जा सकती है। और इससे क्या होगा लाभ, वो अब आप इस प्रकार से देखिए इन तीन उद्देश्यों से जिसकी हमने जिक्र की है, पृथ्वी और अन्य पार्थिव ग्रहों की उत्पत्ति और विकास को समझने में सहायता तो मिलेगी ही, इसका अन्य क्या-क्या लाभ हो सकता है वो भी आप देखिए। इसका ये लाभ हो जाएगा कि हमें यदि बृहस्पति के टेम्परेचर, उसके मौसम, उसके चुंबकीय क्षेत्र के बारे में जानकारी मिल जाती है तो उसके आधार पर अन्य पार्थिव ग्रहों के बारे में भी जानकारी जुटाई जा सकती है। दूसरा, यदि यहाँ पर हाइड्रोजन और ऑक्सीजन की उपस्थिति के प्रमाण के आधार पर जल की उपस्थिति का प्रमाण मिलता है तो फिर आप जानते हैं कि भविष्य में मंगल ग्रह पर जीवन के बारे में रिसर्च, अंतरिक्ष में मानव को बसाने का प्रयास किया जा रहा है। हो सकता है कि यदि ऐसी चीजें मिलती है तो बृहस्पति हालांकि काफी कोल्ड प्लैनेट है, काफी ठंडा ग्रह है, लेकिन भविष्य में जैसे जैसे विज्ञान की प्रगति होगी, विज्ञान के क्षेत्र में अनुसंधान होगा, तो वो दिन दूर नहीं हो सकता है जब मानव बृहस्पति के ऊपर भी जाने के बारे में सोचने लगेगा, क्योंकि जीवन के लिए ऑक्सीजन और जल जो है वो जरूरी है, और यदि वो हमें वहां पर मिल जाता है तो हम निकट भविष्य में इसके बारे में सोच सकते हैं। ठीक, और तीसरा, जैसे मैंने कहा कि इसका जो ये है कि जो जूनो मिशन गया है, ये पहला मिशन है जिसमें सौर पैनल का उपयोग किया गया है, यानी ये मिशन ऊर्जा जो है सौर प्रकाश से उत्पन्न करेगा, और सौर प्रकाश से यदि उत्पन्न करता है और इसमें यदि ये सफल होता है, जैसा कि अभी तक सफल है, तो आने वाले अंतरिक्ष मिशनों में ये एक मील का पत्थर साबित हो सकता है और हम इसका अन्य मिशनों में लाभ उठा सकते हैं। अब आप देख रहे हैं कि आपके पास क्या है कि ये तीन बिंदु जो जूनो मिशन का उद्देश्य है वो है ही, उसके आधार पर ये पृथ्वी और अन्य ग्रहों की उत्पत्ति को कैसे कर सकता है वो आप समझ गए। और अब जब निष्कर्ष देंगे तो फिर इसमें क्या होगा कि जैसे हमने पहले ही कहा था कि निष्कर्ष में हम अपने बातों के समर्थन में जो पर कही है वो बात रखेंगे, दूसरा आंसर को भविष्योन्मुखी बनाएंगे, और तीसरा सकारात्मक संदेशों के साथ आंसर का अंत करेंगे। तो अब यहाँ पर आंसर में कैसे लास्ट में इसका निष्कर्ष निकाला जाएगा कि उपरोक्त जो हमने जूनो मिशन की उपलब्धियों और उसके उद्देश्यों के बारे में चर्चा की है, उसके आधार पर यह कहा जा सकता है कि आने वाले समय में जो पृथ्वी और अन्य पार्थिव ग्रह हैं उनकी संरचना कैसी है, उनकी उत्पत्ति कैसे हुई है, इसके बारे में हमें और वैज्ञानिक जानकारी मिलेगी। एक दूसरा इसका लाभ हमें ये होगा कि यदि बृहस्पति पर जल, और ऑक्सीजन और हाइड्रोजन की उपस्थिति का प्रमाण मिलता है तो भविष्य में यहाँ पर भी जीवन यानी मानवीय बसाव के प्रयास किए जा सकते हैं। हालांकि यह कठिन प्रयास होगा, लेकिन विज्ञान के लिए मित्रों आप भी जानते हैं कुछ भी असंभव नहीं है। जैसे जैसे विज्ञान की प्रगति हो रही है वैसा हो सकता है। और तीसरा इसका लाभ यह भी होगा कि अन्य अंतरिक्ष अन्वेषण मिशनों के लिए हमें इससे प्रेरणा मिलेगी और इससे ना केवल नासा बल्कि विश्व के सभी देशों को लाभ मिलेगा और विज्ञान के क्षेत्र में नित्य नए प्रगति होते रहेंगे, जो भारत के लिए भी लाभदायक साबित हो सकता है। तो इस तरह से मित्रों आप अपने आंसर को अंत करेंगे। और मैंने पहले भी कहा था कि देखिए जो उत्तर होता है, कोई प्रश्न सामान्य होता नहीं है। प्रश्न यदि आपको उत्तर आ रहा है तो वो लगता है कि सामान्य है, और उत्तर ना आ रहे हो तो लगता है कि वो प्रश्न भारी है। दूसरी बात देखिए मित्रों, जो यूपीएससी प्रश्न पूछती है ना, ये आप अपने मन में हमेशा रखें कि यूपीएससी छात्र का सिलेक्शन लेने के लिए ही प्रश्न पूछती है। ऐसा नहीं कि ऐसा प्रश्न पूछ देती है कि आप उसका उत्तर ना लिख सकें। हाँ, लेकिन प्रश्न का उद्देश्य ये भी होता है कि आप वर्तमान में कितने राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय रूप से अवेयर हैं, क्योंकि ये 2016 की घटना है जब जूनो पहुंचा था बृहस्पति पर, तो इसको करंट से जोड़कर आप देख सकते हैं क्या लाभ होगा। इन चीजों को, चीजों के साथ अपने आप को जोड़कर रखना होता है। इन्हीं के साथ मैं अपनी बातों को अंत करूंगा और फिर अगले वीडियो में आपके साथ मैं एक नए प्रश्न को लेकर, उसके उत्तर प्रारूप को लेकर कैसे लिखा जाए, कैसे उसकी बॉडी हो, कैसे उसका निष्कर्ष निकाला जाए, उस पर चर्चा करूंगा। तब तक आप ये वीडियो देखिए, इसको सब्सक्राइब कीजिए, खुद देखिए और इसका लाभ अपने मित्रों और सहपाठियों को भी पहुंचाइए। इन्हीं बातों के साथ आपको शुभकामना है। God bless you.